So hello friends, नमस्ते and welcome back to my channel fashion with Kannu. चलिए आज मैं हम लोग फिर से कुछ नया सीखते हैं। आज मैं आप लोगों को बताऊंगी कि सिंपल sleeves की cutting कैसे करते हैं। तो ये वीडियो बिगनर्स के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा जिन लोगों ने अभी सिलाई सीखना स्टार्ट किया हुआ है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग आस्तीन बनाने के लिए कपड़े ले लेंगे और फिर हम लोग नाप लगाएंगे कि हम लोगों को कितनी लेंथ की आस्तीन चाहिए। अगर हम लोग तो सबसे पहले मैंने ये कपड़ा लिया हुआ है 10 इंच का। 10 इंच का मैंने इसमें लिया हुआ है। वैसे आप अपने बस्ट साइज़ के हिसाब से भी ले सकते हैं। 9, 9.5 से कभी कम नहीं लेते कपड़ा, क्योंकि 8.5 से अगर कम कपड़ा लेंगे तो वो लास्ट में जब ज्वाइन करेंगे तो छोटा हो जाता है, इसलिए हम लोग हमेशा एक्स्ट्रा कपड़ा लेके चलते हैं। तो इसलिए हम लोग ने 10 इसकी लंबाई ले ली है और इसकी साइज़ लेंगे। अगर हमको आस्तीन चाहिए अपनी, तो हम लोगों को आस्तीन चाहिए 5, तो हम लोगों ने इसको 6 लिया हुआ है। ये देखिए 6 ले लिया है, क्योंकि आधा इंच ऊपर दबेगा और आधा इंच नीचे। अगर आप कपड़े की ब्लाउज बना रहे हैं जो सादे कपड़े का, तो आपको 2 इंच का मार्जिन लेना है, क्योंकि 1.5 इंच नीचे फोल्ड होता है, आधा इंच ऊपर दबता है। लेकिन अगर आप मतलब अस्तर वाले कपड़े का बना रहे हैं तो आपका ये आधा इंच में ही अस्तर वाला दब जाता है और बॉर्डर रहता है वो ऊपर से लग जाता है। तो चलिए हम लोग इसकी निशान लगा देते हैं। ये देखिए, ये 6 पे है, ये भी 6 पे है एंड ये भी 6 पे ही है। तो हम लोगों का ये निशान लगा हुआ है। तो इसको हम लोग सीधा कर देते हैं ऐसे। तो अब इसकी cutting कर लेते हैं। नहीं तो अब इस ये हो गया। अब हम लोग अपने आर्म होल का निशान लगाएंगे। तो मेरे measurement में आर्म होल का निशान आता है 8, तो हम लोगों ने ये ले लिया 8 का निशान, 8 का निशान ले लिया। अब हम लोग इसका आधा करेंगे, 8 का आधा करेंगे 4, यहाँ पे निशान लगा लिया एक। और अब हम लोग इसका <laughs> यहाँ निशान लगाएंगे 2.5 इंच, 2.5 इंच निशान लगाएंगे। 2.5 इंच लगाते हैं, 3 इंच लगाते हैं। ये निशान को लगाने का अगर आप वैसे 3 से ज़्यादा कभी नहीं लगाते हैं, 2.5 और 3 ही लगाते हैं। लेकिन इसको अगर आपको फार्मूला चाहिए तो इसका है कि आर्म होल का 12 से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो तो जैसे मैंने बताया कि आप लोग इसके नाप लगाने का अगर आपको फार्मूला है तो आप बना फार्मूले के हिसाब से लेना चाहते हैं तो इसका फार्मूला है कि ब्रेस्ट साइज़ जो होता है उसका हम लोग 12 से डिवाइड कर देते हैं। जैसे अगर आपका 36 है तो आप 12 से मल्टीप्लाई 12 से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा, 3 आएगा। तो यहाँ हम लोग 3 ले लेते हैं। और अगर आपका 2.5 इंच मतलब उससे कम है तो आप 2.5 इंच पे लगा सकते हैं, इससे ज़्यादा कभी नहीं होता। तो हम लोगों ने यहाँ पर निशान लगा लिया। सो अब हम लोग इसकी गोलाई देंगे। गोलाई देने के लिए हम लोगों ने यहाँ जो निशान लगाया है, पहले हम लोग ये यहाँ से ऐसे गोलाई यहाँ तक ही देंगे ये। और ये जो हम लोगों ने मार्जिन रखा हुआ है ये ज्वाइंट करने के लिए, जैसे जब ब्लाउज से अटैच करेंगे तो उसके मार्जिन के लिए यहाँ हम लोगों ने 2 इंच का मार्जिन रखा हुआ है। तो इसको हम लोग सीधा ऐसा निशान लगा देंगे। सो ये हो गया अब हमारा ब्लाउज के नाप हो गई, ब्लाउज की आस्तीन की cutting हो गई। मतलब जब आप जॉइंट करेंगे तो आप जो पीछे वाला भाग होता है ये उसकी नाप है। अब हम लोग आगे का हिस्सा, जब हम लोग आगे ब्लाउज रहता है तो उसमें हल्की सी आगे से गुलाई देते हैं, क्योंकि पहनने पे भी जिससे कि यहाँ साइड में झोल नहीं आता है, इसलिए बिल्कुल फिटिंग बैठती है। तो हम लोग आधे इंच का मार्जिन देते हैं। ये है आधा इंच हमारा। तो अब हम लोग इसको, ये हो गया हमारा आगे की cutting. तो अब हम आपको इसको काट के दिखाते हैं। तो ये हमारा ब्लाउज, ये आस्तीन की cutting हो गई है। अब ये हमारा हो गया है cutting. तो इसको अब ये बैक साइड पे रहेगा और ये फ्रंट साइड पे रहेगा, इसलिए इसकी ये गुलाई भी देंगे जिससे कि आगे झोल नहीं आता है, बिल्कुल फिटिंग आस्तीन बैठती है। सो आप लोग ये देख सकते हैं। और इसका नाप, इसको मतलब पहचानने के लिए जब हम लोग कपड़े पे बैठा लेंगे तो इसको पहचानने के लिए यहाँ पे हल्का सा कट लगा देते हैं, जिससे कि हम लोगों को ये अंदाज़ा रहता है कि ये हम लोगों ने आगे का साइड है, ये कटा हुआ है। तो अब अगर आपको इसमें, अगर आप सिंपल ब्लाउज पे काट रहे हैं, सादे ब्लाउज पे काट रहे हैं, तो आप इसको 1.5 इंच नीचे से फोल्ड कर सकते हैं और आधा इंच ऊपर से लेके इसको दबा सकते हैं। और अगर आप अस्तर वाले पे बना रहे हैं तो जैसे कि ये है अस्तर, तो मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ कि अगर आप लोग अस्तर वाले पे बना रहे हैं तो ये मैंने लिया ब्लाउज का कपड़ा और ये आपके है अस्तर का कपड़ा।
तो हम लोग इसको यहाँ से cutting कर देंगे। अब हमारे ब्लाउज हो गए हैं, sleeves अलग हो गई हैं। तो अब हम लोग अगर इस पर हम लोग ब्लाउज पे बना रहे हैं तो हम लोग ये साड़ी के कपड़ा, जो ब्लाउज का कपड़ा मिलता है साड़ी से, उस पर ऐसे करके इसको बना बैठा लेंगे और इसको यहाँ से बैठा लेंगे, इसकी cutting कर लेंगे, सिलाई कर देंगे। सो आप लोगों को अगर ये वीडियो पसंद आया हो, हेल्पफुल लगा हो, ख़ास तौर से बिगनर्स के लिए जो कि अभी cutting सिलाई सीख रहे हैं, उनको अगर हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना। मेरा चैनल है fashion with Kannu. Thank you so much. Please like करिए, जिससे हम लोगों को मोटिवेशन मिलता है और हम लोग आगे भी वीडियो और बनाते रहेंगे जिससे कि आप लोगों को हेल्प हो सके। इसलिए लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट करिए। आप लोगों को और कुछ सीखना है मुझसे तो भी आप लोग कमेंट में बता सकते हैं। Okay, thank you.